कांकेर के गोविंदपुर में आयोजित भाजपा की विजय संकल्प यात्रा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गोंडी भाषा में सभी को जय जोहार कहते हुए भाषण की शुरुआत की। आगे उन्होंने कहा कि शहीद गुंडाधूर की धरती पर मुझे आप लोगों के बीच आने का सौभाग्य मिला है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि छत्तीसगढ़ में भाजपा के समर्थन में जो आंधी चल रही है, वो कांकेर में भी दिख रही है। पीएम मोदी ने कहा कि भाजपा का संकल्प छत्तीसगढ़ के लोगों को सशक्त करने का है। भाजपा का संकल्प छत्तीसगढ़ को देश के टॉप राज्यों में लाने का है। कांग्रेस और विकास में छत्तीसगढ़ का आंकड़ा है। जहां कांग्रेस रहेगी वहां विकास हो ही नहीं सकता।
जय बूढ़ा देव, जय बड़ा देव, सपाय बस्तर चो दादा दीदी आया बुआ कुन सेवा जोहार। भगवान प्रवीर शहीद वीर नारायण सिंह और शहीद गुंडाधूर की धरती पर आज मुझे आपके दर्शन का सौभाग्य मिला है। छत्तीसगढ़ में भाजपा के समर्थन में जो आंधी चल रही है उसकी एक झलक यहां कांकेर में भी दिख रही है। आप इतनी बड़ी तादाद में हमारे सभी साथियों को आशीर्वाद देने आए हैं। मैं आपका हृदय से आभार व्यक्त करता हूं। आज बस्तर की इस पावन धरती से मुझे भी भाजपा के संकल्प के साथ जुड़ने का अवसर मिला है। भाजपा का संकल्प छत्तीसगढ़िया पहचान को सशक्त करने का है। भाजपा का संकल्प हर गरीब, आदिवासी, पिछड़े के हितों की रक्षा करना है। भाजपा का संकल्प छत्तीसगढ़ को देश के टॉप राज्यों में लाने का है।
आप याद रखिए, कांग्रेस और विकास में छत्तीस का आंकड़ा है। जहां कांग्रेस रहेगी वहां विकास हो ही नहीं सकता। chattisgarh ने भरी हुंकार, chattisgarh ने भरी हुंकार, chattisgarh ने भरी हुंकार। मेरे परिवारजनों, कल ही chattisgarh ने अपना स्थापना दिवस मनाया है। chattisgarh के लोगों और भाजपा ने साथ मिलकर chattisgarh का निर्माण किया। कितनी ही चुनौतियों से लड़ते हुए हमने chattisgarh में नई व्यवस्थाएं बनाई, लेकिन जब तक दिल्ली में कांग्रेस की सरकार रही, वो यहां की भाजपा सरकार से दुश्मनी निकालती रही। लेकिन फिर भी हम chattisgarh को विकास के नए पथ पर ले गए। अब chattisgarh 25 साल का होने वाला है और 25 साल होने का मतलब क्या होता है? परिवार में बेटे बेटियों के जीवन में भी ये 25 साल आयु वाला मुद्दा बहुत महत्वपूर्ण होता है। इसलिए ये चुनाव सिर्फ विधायक, मंत्री या मुख्यमंत्री बनाने के लिए नहीं है, बल्कि ये आपके भविष्य, आपके बच्चों के भविष्य का फैसला करने का चुनाव है।